लेकिन यहां जो एंसर लिखोंगी वो आपको हिंदी के मीनिंग्स करके आपको लिख पौंगी ठीके तो फर्स टार्ट करते हैं अब मुझे बताओ आपके पिताजी के पिताजी आपकी क्या लगेंगे अगर according to our chapter अगर हम देखेंगे तो उसमें ग्रेंट पेरेंट्स आएंगा इंग्लिश में नाना को भी ग्रेंट फादर केते हैं और दादा को भी ग्रेंट फादर केते हैं तो यहां किसका पूछा हुआ है your father's father is your आपके पापा के पापा ठीके तो यहां हम ग्रेंट फादर नहीं लिखेंगे इंग्लिश में ग्रेंट फादर लिखते में यहां आपको दादा जी करते हैं लिखाऊंगे क्या बोलते हैं दादा जी और इंग्लिश में क्या बोलते हैं ग्रेंट फादर नेक्स देखों your father's mother is your आपके जो पिता जी है पापा है उनकी ममी आपके क्या लगती है according to English grand mother, nani को भी grand mother और दादी को भी grand mother लेकिन हम डेली अपने language में क्या बोलते हैं घर पे हम पापा की ममी जो होते हैं घर में हम क्या बोलते हैं दादी तो हम यहां लिखेंगे दादी जी यह जी हम respectfully लगा रहें दादी भी आप लिख सकते हो लेकिन respectfully जैसे हम बोलते हैं वैसे ही यहां लिखेंगे ठीके, next is your father's brother is your, देखो your father's brother is your, father's के पिता जी के भाई हमारे क्या लगेंगे अगर छोटे भाई होंगे तो हम उनको क्या बोलते हैं चाचा और बड़े भाई होंगे तो ताओ जी यह बड़े बापा यस, तो हम यहां चाचा और ताओ जी दोनों spelling लिखेंगे किसी भी students के पापा के अगर छोटे भाई होंगे तो उन्दी चाचा हो जाएगा अगर बड़े भाई होंगे तो ताओ जी हो जाएगी तो मैं यहाँ दोनों लिख रहे हूँ relation बड़े भाई के लिए ताओ जी ठीके एंद छोटे भाई के लिए चाचा जो और यहीं English में इसको पूलेंगे अंकल आप देखो इसमें मामा को भी अंकल केतें चाचा को भी अंकल केतें साओ जी को भी केतें सब कर देख सब की relations English में किया हैगा सिर्फ un Gan लेकिन अपनी इसी लिए फिन यह हैं वह मैं किया बोलेंगे अगर मैं आपको अंकल लिखाँगी तो आप सबको अंकल बोलोगी लेकिन अपने को ये डेली लाइफ में ये रिलेशन समझ में आना बहुत जरूरी है इसलिए मैं आपको ये हिंदी में लिखवा रही है ताकि आपको आपके घर में रहने वाले मेंबर्स के साथ क्या रिलेशन है ये समझ में आ जाएगा ठीक है ये फादर्स ब्रदर इस यूर बड़े होंगे तो अभू जी छोटे होंगे तो और चाचा जी और इंग्लिश में अंकल नेस्ट यूर फादर्स सिस्टर इस यूर अब फादर्स सिस्टर पापा की बेहन पापा की बेहन को हम क्या कहते है येस भू आप और इंग्लिश में हम क्या कहेंगे इसको अंटी को चाची को सबको क्या है इसलिए यहाँ यूर फादर्स सिस्टर इस यूर क्या क्या करते है भू अके भूव जी यहांपे भी रिस्पेंज़े लिख देंगे ताकि हम क्या करते हैं भुवा जी बोलते हैं या भुवाई बोलते हैं छोटे हो तो बुवा बोलते हैं ना बड़े होते हैं भुवा तो इसलिए भुवा जी अधरस्टेंड नेक्स्ट यूर मदर्स ब्रदर इस यूर आपके मम्मी के भाई आपके क्या लगेंगे डेली के लैंग्वेज में अगर बोले तो हम उनकर क्या बोलते हैं मामा लेकिन इंग्लिश में अंकर इसलिए आप हम यहा लिखेंगे मम्मी के जो भाई है उसे हम क्या कहते हैं मामा जी और इंग्लिश में अंकर इंग्लिश में अंट इंग्लिश में क्या बोलेंगे और हिंदी में हम क्या बोलेंगे यहां कोई मासी बोलता है क्या वोलता है तो हम यहां मासी लिखेंगे ओके मासी जी यानि आपकी मम्मी के बहनापकी मासी लगेगी भाई मामा जी लगेंगे और पापा के बहनापकी भुवा जी लगेगी पापा के भाई ताओ जी या चचा जी लगेंगे पपा की मम्मी पपा, दददी लगेंगे, मम्मी के मम्मी पपा जो होते हैं, वो क्या होते हैं, नाना नानी, जो यहां दिया हुआ नहीं है, लेकिन आप ध्यान दखना मम्मी के जो पेरेंट्स होते हैं, मम्मी पपा, उनको हम क्या कहते हैं, नाना नानी, अब देखो, your uncles children are here, अब अंकर्स चिर्दन, अंकर्स में मामा भी आता है, चाचा भी आते है, ताउजी भी आते है, ठीके, तो उनको हम क्या बोलेंगे? अब यहां बहुत बड़ा हो जाएगा, चचेरा भाई, म मेरा भाई बहन, ओके, तो हम क्या करेंगे यहां? इसका जो वर्ड है, अब यह आपस समझ में कैसे हाना चाहिए? अगर मामा जी का लड़का है, तो म मेरा भाई, चाचा का लड़का है, तो चचेरा भाई, ठीके? अगर मौसी का लड़का है तो मौसे रभाई यह इस तरह से हम अपने relation को display कर सकते हैं लेकिन यहाँ English में total क्या आएगा only cousins वो ही ठीके अब आप बोलोगी इसमें आपने English में क्यों कर वाई है क्योंकि देखो इसमें इसरे में आपको समझा रही हूं मामा के लड़के को मा मेरा भाई मा मेरी बहन मासी के लड़के लड़की को मौसे रभाई बहन भुवाजी के लड़के को यह जो relation होता है उसके according हम भाई बहन करते हैं ठीके यह understand आपको यह सारे relation समझ में आए do fast यह अपने नोटों में write down कर लो फिर हम true false write down करेगे do fast next question right, true and false statement दिये हुए उनको read करना है अगर true होगा तो true लिखोगी false होगा तो false लिखोगी first a small family is not a happy family छोटी family happy family नहीं small family happy family नहीं है नहीं है क्या नहीं according to this book this chapter small family is a happy family तो इसका answer क्या आएगा true यह अपने सोच में नीपर करता है अगर किसी को giant family पसंद है तो वो happy family giant family को कहेंगी और किसी को small family पसंद है या nucleus family पसंद है तो उनके लिए निपर फैमिली happy family होगी इसी लिए according to this chapter इसमें आएगा true a small family is not a happy family sorry false आएगा इसमें not आया हुआ है this is my mistake okay a small family is not a happy family क्याएगा false next is parents with more than two children make a small family small family की definition क्या है parents and two children one or two children और यहां बोलोगा है parents with more than two children तो बच्चों से जादा बच्चे रहते है उस family को हम क्या केते है big family केते हैं ना कि small family तो यहां क्या रहेगा false next parents with more than two children make a big family जिस family में दो से जादा बच्चे होते हैं उस family को big family कहा जाता है is this true yes क्योंकि big family की definition ही ही है can a parents with more than two children okay दो से जादा बच्चे और उनके parents एक साथ रहते हैं उसे क्या करते हैं big family तो यहां इसका answer आएगा T-R-U-E true next parents with many children में a joint family parents with many children parents और बहुत से बच्चे अब देखो अपने joint family की definition हम लोगोंने chapter जब डिसकस कर रहे थे उसी वक्त आपको बताई थी कि joint family में grandparents parents, uncle, auntie यह सारे रहते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं joint family parents with many children बहुत बच्चे no तो क्या आएगा यहाँ false यह आपक्यों अपने notebook में neat and clean handwriting में write down करने हैं अब next period में अपने बच्चे हुए हैं answer the following question वह हम complete करेंगे तब तक के लिए तक करेंगे बच्चे हुए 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 है